अश्लाम अलेकुम नमस्कार सस्रिया काल इंग इवनिंग मैं हूं अर्जु कास्मी और आप हमेशा की तरह से देखने हमें जी जॉइन किया साजी ताड़ साब ने बहुत शुक्या सर क्या जा पाएं थैंक यू सो मच अर्जु तैंक यू सो मच सर यहां पे सही अंगामा एक अभी पंजाब एसेमली का डिजॉर्फ करने की बात होती है और कहा जाता है कि कर दी है के पी के गवर्मेंट अभी फि को आरजो टीटीपी आपने लास में बात की वह जो टीटीपी की बात है वो तो खान साब ने वो खान साब की प्राड़क्ट अगले दिनों ने अपने इंटर्विव में उसको एक से अड्मिट की है उन्होंने का भी हम तो इतने इतने ज्यादा जो दैशत गर थे उनको वा लाना था वहां से तो यह तो खान साब ने दिया है और उसको एड्मिट भी कर लिया है और खान साब ने बार बार माजी में कहा गया है कि खान साब का नाम तालबान खान है तो खान साब दर रखीके सारी दुनिया उस प्रोड़ाम को सुन रही थी देख रही थी अब मैं अ असम्बलियों भी तरफ आना चाहता हूं खान साथ सिर्फ और सिर्फ असम्बलियां तोड रहे हैं सिर्फ इस चीज़ के लिए किसी ना किसी त्रीके से स्टैबलिश्मेंट मेरे मेरी कालों का जवाब देना शूरू कर दे मुझे से मिले मुझे दुबारा गोध में उठा ले सिर्फ हो और सिर्फ हैं का दूसरा कोई अभजेक्टिव हैं इस वकत है मैं समझता हूं खान साथ मैं हैरान था कि इस वकत एक major level का officer जो है वो पी टी आई के साथ कम्मिनिकेट करता है और इस पर तडप रहे हैं मेरी इंफरमेशन के हिसाब से इन्हों ने इस्टेबलिश्मेंट के जो हायर लीडर्शिप है उसके उनके रिष्टेदारों चीजों को यह उन्हों ने राब्ते करने शुरू कर दिये हैं दो तीन बंदेरों ने ऐसे ढूंडे हैं जिनके साथ डारेक्ट यह बातें करना करें लेके खांसाब ने अगले दिन जो तक्री भामी चीफ ने कहा है कि उनके जो बास हैं उनके जो वजीरियाजिंए वे उनकी इजाज़त के बगार नहीं मिलेंगे और अगर मिलें भी तो जू बात होगी वज्ऑा को बताउंगा खान साब सफ घुसे में हैं वो कहते हैं यहां पे हजारों लोग हैं जो वो मेरे आस्ताने पे आते हैं जो आके तो मेरे पाउं चुमते हैं आगे तो यह कैसे हो सकता है कि एक इसान मुझे मिलने से इंकार कर दे खान साब ने उसका इतना घुसा मनाया और ने कहा है कौन होता ह मेरे नाम के उपर रेड लाइन लगाने वाला, मैं तो इनको उखाड कर रख दो, उसा फरमाया बहुत ज़्यदा अमीरुल मौमनी में, अक बनता भी है जितना इस वकत वो जितने पापुलर है, कि जो मर्जी वो कर लें, लेकिन कौम जो है वो मानने को तियार नहीं, किसी अगले दिन एक बड़े एक बहुत अच्छे जो जनरलिस्ट है, उन्होंने इनकिशाफ किया था, कि ये 65 साल के बाबे की कन्वरसेशन थी, और खान साब नहीं किया, इन्होंने ओन करके कहा था, बच्चों के लिए नहीं, ये अडल्ट सुन लिया करें इस तरह की वीडियो आडियो मेरी, लेकिन बच्चे ना सुना करें, उन्होंने सिर्फ यह इतराज परमाया था, अब मैं जो असम्बली की तरफ आना चाहता हूँ, असम्बलीगा टूट गई, क्या फरक पड़ता है, जुड़ गई तो क्या कर रही थी, मैं सबसे पूछने वाली तो बात यह ज सिचुएशन क्रियेट कर दो, कि establishment की मजबूरी बन जाए, और उस पर वो चल रहे है, किस त्रीके से, कि मौसूफ के जो spokesperson ने, उन्होंने काया जी, समरी त्यार हो चुकी है, KPK की assembly के लिए, और तीसरा वार्दा, जो है, आरफ अलबी सब त्यारियां कर रहे हैं, कि शिवा election की बात की जाए, और ये भी कहा है, सर, इमरान खान साब ने, कि हम भूलने को तयार है, कि जो इनके साथ हुआ, या, बिल्कुल उनने कहा है, कि अगर घुटलों के बला के establishment आ जाए, तो मैं इनको माफी दे दूँगा, ये भी उनने फरमा दिया, बिल्कु कहा है, लेकिन उसमें मैं एक बात ये कहना चाहूँगा, कौन को मेरा दो क्वेस्टेस क्रोड लोगों से है, अलेक्शन आपका हल है अगर, तो दिन में तीन दफा कराएं, बलके इसको एक दफाना कराएं, दिन में तीन दफा कराएं, अगर कॉरॉप्शनिस से रुख सकती है, आपकी एक भी निया आदमी को ऐसा आया हो, जिसको जिसके उपर आपको शक शुबा हो, कि इसके आने से अब ये जीतेगा, और ये हमारी किस्मत बदल देगा, यहाँ दूद की नहरेंगी, यह मेरा क्वेस्टेन है, और अगर ये नहीं है, अगर यही 25-25 साल के लंडे लपाडे आके रेंग रोड वाले फिर दाके मारेंगे, तो फिर क्यों पर ये लैक्शन किस चीज़ का हल है, और दूसरा हल आपने समझा है, आपके इस वकत हला है, 700 कंटेनर क्राची पड़े हैं इस वकत, LCI नहीं खुर, 700 कंटेनर, अभी मैंने चेक किया, 10 मिनिट पेले, और आज अज पर लिखा है कि आपके पास इस वकत जो पैसे हैं, वो साड़े चार बिलियन डालर हैं, जो आपके नहीं है, वो सौधी रेविया और चाइना का डिपाजट है, आपका आने वाले, मैं आज मैं थोड़ी दिर बाद आपको बताता हूं, सिरी लंका में क्या हो रहा है, और द कहना शुरू करने जी हमें जिहाद की जुरूरत है, और आज तालबान भी शिर्मिदा हैं, क्योंकि अफगानी करनसी आपके रुपए से जाना स्ट्रॉंग है, और उन्हों ने जिहाद छोड़ दिया है, जिनका जीना मरने इस चीज़ के साथ था, लेकिन आपने पकड़ लिया, लेकिन जीए, जिहाद वाली कौम नहीं है, मैंने तो आपको बता दीया जीहए नहीं, जिहाद वाला नहीं हो, इस पर आपको पहले कर लिया था, यह सिर्फ जबान एक्मी में पूहit यह, इन्हों ने इसलام की सिर्ट को memorize समझा," जब नम्हाद तर्जमे के साथ पिस सबसे बड़ा खत्रा इनको है ये है कि जो पैसे प्लेज किये गए हैं ये कहीं नवाज शरीफ के दौर में ना आ जेगा ये पैसे मैं रसीव करूं मेरे बच्चे अमीर हों देखे न मुराद सहीद के पास तो सिर्फ दो चारा रव रुपया है गरीब आदमी है देखे ही चीज निकली है मरियम वट्टू की वो भी मैं बताना चाहता हूं जो फस लेडी की बहन है जो आठ लाग रुपया तरहा लेती रही है यूई के अंदर बैटी रही है एक दिर पाकस्तान नहीं आई और हायर एजूकेशन से आठ लाग रुपया वो तरहा लेती रही है प लेकिन यह के देखें अलेक्शन हल नहीं है बहुत कड़वा एक हकीकत यह है पाकस्तान इस पोजीशन से आगे सिर्फ बच सकता है दो चीजों से टेक्नो क्रेट गर्वर्मेंट आए वो भी दो तीन साल रहे या फिर मार्शल ला लगे मौशी एमर्जरसी के साहरे उसके अ सज Players अ कि पैसा लाटा है तो वहारा आणी चीफ लाते है चाइना से पैसा लेने जाता है तो आर्मी चीव जाता है क्योंके इन लोगों की नो है यह खतरनाग ट्रेंड है कि लोग स्टेट को उसकी आर्मी को देते हैं पैसे उधारे दें इनको तो पैसे को नहीं देता तो फिर इन से यह तो सिर्फ लेके भागने वाले लोग हैं इन से तो बचना चाहिए इनकी स्टोरिया मौजूद हैं इनकी स्टोरिया तो सर अभी जो मौजूद हैं कोई फैसला करना होता है तो यह लंदन पहुंच जाते हैं अभी राना सनुलाह साब कभी सुना है क्यों लंदन जा रहे ना वाज शाहिव से पूछने नहीं वो तो पार्ट टाइम सियासत करने तो फुल टाम सियासत ही नहीं कर रहे ना देखें वह तो यह कै से हो सकता है कि पंजाब इसमली के अंदर वोट आफ नो कांफिडेंस हो और वहां पर आपका अपोजिशन लीडर ही मौजूद मरीम नवाज है वो कहती है अभी मैं मश्वरा कर रही हूं वापस आना चाहिए कि मुझे इसके बारे में मेरा जवाब यह है आरजू अगर साइस हाब कांटी न्यूसली स्टैबलिश्मेंट के साथ इन टाच है वो हमेशा स्टैबलिश्मेंट की राइट साइड पर खड़े होते हैं तो इस वकत ये भी चैम अगोई हैं हो रही हैं कि ये जो इनको एलेक्शन जितवाया गया है ये उरिजिनली पुलिटिकल अंजि होड़ा जा रहा है हमारे लताफ भाई वहां से बड़े खुश हो गए नई नई शालें लेकर वो स्टेटमेंटें दे रहे हैं पर उस बाद पाइटी का बंदबस्त हो रहा है पर आपकी अधर हकीकत आपकी तो जो टीटी पर नहीं है आपकी तो पुलिटिकल इंजिरिंग आइस वर्क चल रही है आपका तो आपकी दुब्बद नसीबी यही है कि छेतर साल से आपने सिर्फ प्लिटिकल इंजिरिंग में तरक्की की है सरी यह पीपल्स पार्टी हो सारी यह पीटी आए हो चाहे यह इसके साथ MQM हो यह पीमल की हो यह तो सब इस्टबिश्मेंट ने खुद बनाई है सारी पार्टी है सारा कुशी तो उनकी गेम है भई मैं तो आपको पहले हरस किया था कि बुटो जो थे वो यूब खांगे बच्चे थे बेटे थे उनके नौई श्रीप सब जहुलहक के बच्चे थे बेटे थे यह जहुल इसलाम का पर खुरदार है स्रिलंका से कंपार्जन करना चाहा रहा था हो राजाबक्षा के साथ मनिस्त्री स announce ती तरह प्रय लें वह नवाई श्रीप को प्रफ तरह नौई श्रीप का तरह हकीकत बात यह है कि यह लोग हल है यह नहीं नहीं मैंने आरजु जब सारी जिन्दगी मैं प्रोटिकल साइंसी पढ़ता रहा हूं जिम्हुरियत आपके लिए बनी नहीं है developing countries जहां पर लोगों की तालीम का standard ना हो वहाँ जिम्हुरियत नहीं चल सकी यह एक Western civilization का एक product है जहां लोगों को at least यह तो पता हो कि what is called legislation हम असंबलियों में आए हैं क्यों आए हैं यहां पर मुसलसल कारोबार होता है कि पांच करोड लगा के आए हैं 25-30 बना के जाएंगे य स्यासरत नहीं है یہ जह्मुरियत नहीं है और दूसरा थीज़े बहुत जरूरी society के लिए इससे पहले कि उनको जहमुरियत आठेमें सब्चार्ण यह बहुत जरूरी यह बहुत जरूरी है और economy बहुत जरूरी है तो मेरे सामने इमरान खासाब बैठके ये मुझे बता दें कि पाकिस्तान की 22 करोल लोगों को जिहाद की जरूरत है और सियासत की जो बातें करते हैं साड़े तीन साल की गलतीयां तसलीम नहीं कर रहे हैं कौन साइन को मैं कहूँ ये के अच्छाय करेक्टर इनक साड़े तीन साल की गलती नहीं आज तक मानी कि मैं फलाजेगा मैंने गलत की मैंने उसे ये गलती होगी मैं कौम से मावी मावी मागना चाहता हूँ दुनिया पूरी में आज मैं नहीं बात नहीं करना चाहूँगा पूरी दुनिया से पाकस्तान के रिलेशनशेप इनों ने खराब की पूरी दुनिया से भारत के साथ एक गोल्डन आपरचुलिटी थी जो जावेज चोई साब ने अपने आर्टिकल में लिखा था कि मोदी साब पाकस्तान आना चाहते थे वो लस्बेला के पास जाकर हिंगल आज जाके लस्बेला में जाके वो वहां पे दस दिन रुखना चाहते थे पाकस्तान के साथ ट्रेड खोलना चाहते थे यह तो कहते हैं इनके पास पावरी कोई नीटी सारा कुछ तो इस्टैब्लिश्मेंट चला री थी तो इन्होंने किसे मैं अनुने उनका प्रोग्रम कि बीच साल के लिए किश्मीर का मसलें पर बात नहीं करेंगे ट्रेड हम खोल देंगे लेकिन कुरेशी साब ने कहा था कि आप आपको स्यासी तोर पे बहुत नुक्सार होगा वह यह एक ड्रामा है कि मेरे पास कुछ नहीं था होता तो लेकिन एक बात यह जरूर है कि देहुल साब इन्हों ने दोनों ने मिलके मीडल इस में यूएई में मीटिंग्स इनकी होती रही बलके अमेरिका के अंदर जो यूएई का अमबैस्टर था उन्हों ने ये बात ली की थी कि इस इस वट इस गोई और मैं समझता हूँ कि बदनसीबी पाकस्तान की जो खासाब को क्रेड़िट जाता है इसको तबाह करने के लिए खासाब को क्रेड़िट जाता है हर मुलक के साथ अमरीका के साथ रिलेशन्शिप इनके खराब, MBS के साथ रिलेशन्शिप इनके खराब, CPAC इन्हों ने बंद कर आज मेरा नोट कर लीजेगा बात कि अगर ये बंदा वापस आया पाकस्तान बांड भी एबल टू सुर्वाइफर मेरे क्याल में और मैं ये बात खुद नहीं कर रहा हूं मैंने वॉशिंट डी सी में कई लोगों से सुना था कि अगर ये खासाब कुछ हरसा और रहा जाते त तो फिर आपको पाकसान ढूड़ना ही पड़ना था कई नक्षों में कि किदर गया पाकसान साथ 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 इनका ये भी कहना है कि जी शहवाइफ साथ के लिए कि मैं उनको नीद की गोलियां खाने पर मजबूर कर दूँगा ये स्टेट्मेंट भी आज खान साथ का आया हूँ था तेखिया गोलिया तो अगर रखना ही होता सर तो इनको हटाते ही क्यों अगर इने ध आदत पढ़ चुकी है इस तरह की ड्रामे बाजी की कि वो प्रूटिकल इंजिरिंग पर तौजव दिये जा रहे हैं अला हमें पता है इसमें से निकल लेगा निकलेगा कुछ नहीं इसमें मजीद गंद से गंद अब मैं बात अगली जो करना चाह रहा था वो आर्जू इनकी मर्जी से यह वहां नहीं मानेंगे फिर उसके बाद जिम्हेदारी जाती है अलेक्शन क्मीशन पे वो बनाएगा वो भी यह मानें गे अलेक्शन करा रहे अगर यह यह हार जाएं तो एलेक्शन क के रिजल्ट को नहीं मानेंगे तो मुझे समझ नहीं आती है कि यह चाहते क्या है जो बात इनकी मर्सी की ना हो उसको नहीं मानते है फैसला गल्त है अडालत से फैसला गल्त आ जये तो अडालत गल्त थी election commission से फैसला गलत आजए तो election commission गलत था फोजी आज आर्मी चीफ इनके मर्जी का ना लगे तो वो वो गदार है वो शवाज श्रीव को प्रोटेक्ट करने के लिए आ रहा है यही की statement थी कि अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लाएंगे अपनी corruption को बचाने के लिए हर चीफ जो मेरा मकसिन की मर्जी को ना हो उसको accept नहीं करते तो फिर एक किस तरह आगे चलेगा पाकस्तान इस बंदे के साथ लेकिन एक मैं बात यह बताना चाहूंगा बात कि वो अभी तक जो gimmick है रहा है जिस तरीके से पाकस्तान को उसने hostage बना लिया है मैं कहीं दफ़ा डरता रहता हूं यह ना हो कि कल को establishment के पास choice कोई ना रहे है इस वकत जो हमारे शभाज शरीफ साब ने और नवाज शरीफ साब ने अपनी सियासत को part time कर दिया है कि वो जिस तरीके देखे ना सीरियस ही नहीं ले रहें वापस ही नहीं आ रहें फील्ड में ना उन्होंने कोई इस वकत अगर देखा जाए तो उनका सबसे पहला पहला नरेटिव यही था नौाज शरीफ का के वोट को इस दो दो अब दुबारा जाएंगे कौम के पास वोट लेने के लिए किस नारेटिव के साथ जाएंगे क्या नारा लगाएंगे वहाँ पर जाके कोई क्या चीज काउंट कराएंगे और यह दूसरी तरफ पर जाके जो हमारे अमीर मोमनीन है उनके पास तो बड़ा इजी तरीका कार है महँगाई को डालनेंगे इनके गले में तो फिर क्या बनेगा मैं यही लेकिन सार एक ऐसा मौल्क जो कंगाल है जिसके पास पैसा नहीं उसमें इनको क्या शोक बना हुए प्राइमिनिस्टर बनने का नहीं देखें अग मेरी बुलबुल तुमें डालर मिलेगा अब तो डालर मिलेंगे अब तो प्राफिटिंगा लंडन की महँगी हो जाएंगी दुबई में प्लाजे बनेंगे आप देखें तो सही ने किस तरीके से आज आज मैं एक आइटिकल किसी का पढ़ रहा था उन्होंने कहा हर बड़ और उस पर आइटिकल बड़ा अच्छा कि जीने लिखा है तो ये आप सोच नहीं सकते किस तरीके से दीदा दलेरी से कुरॉप्शन होती है और पूछने वाला कोई नहीं है क्योंकि देखें 76 साल में कितना पैसा है पाकस्ता कितना पैसा है बहुत पैसा आपने आप करजे ह बोल हो कि Scottish को समझ आ गई चुक हैं ने फिर भी रूखने वाला कोई नीजा अकोई आउगे आपको फिर में सब्ड़रो प्रिंस दिन कमाडं मूनश अला ही साभ अपने प्रावेट आप अलहींगा साभनें प्रेस के सब काया कि पैसा लेकर यहां से जाहस पर उड़के गये विलकुल को उसके बारे में बता दे मुझे कि उसको किसी ने चैलेंज किया हूं उसके वो जो साथ उनका एक जो इदर लॉंडाला पाड़ा था पकड़ा उन्होंने यहां पर इसका सर पर चोट लगी का तक गाड़ी के द अजज एक माई नहीं पढ़ रहे 660 साल से पढ़ रहे हैं और रोकने वाले होते तो आज आप पाकिस्तान के हलात ये ना होते हैं मैं दुक के साहत कहता हूं मेरे माजरे मिलत एक इसके बार है आपने अपने पावर बनाने वाले को भी किस त्रीक से जलीरू寸े रहा है मारे प्राइम मिनिस्टर साव Californ workload उसके जनाजे नहीं गया। सार वो तो किसी के भी जनाजे नहीं जाते वो तो उनका वतीरा है उन करीवी से करीवी के जनाजे पे वो नहीं जाते वो मर्जी वो दब देखे हैं जब आपकी अना इतनी बड़ी जब आप समझें कि पाकस्तानी स्मॉलर फर्मी वो कहते हैं मैं तो भाई अगले दिनों कहा है यह बर्दगान हूं मैं मुझे पकड़ा गया तो टैंकों के नीचे आजाना बर जाना गले काट देना हाँ बिलकुल तो इसमें अब तौबा तो भी हो सकती क्या इसमें किया जा सकती है और यह कुछ भी हो लेकिन यह फिलाल वापस ना आए तो बेतर है अब जैसे आप कह रहें कि टेक्नो क्रेट की गर्वर्मिंट आजाए वही बेतर होगा यह देखें दो चीज़ें आरजू उसमें टेक्नो क्रेट उसकी हिस्टी थोड़ी सी बताना चाहूंगा जब भी टेक्नो क्रेट इनोंने लिये हैं तो लेते हैं आई-म-फ से और वर्ड बैंक से क्योंकर पैसे इनका अब्जेक्टिव होता है तो मेरी हमबल रिक्वेस्ट लोग आएं अगर नहीं आ सकते तो फिर ना आए लेकिन उनके नाम E.C.L. में होना चाहिए और जितने फैसला करने वाले लोग हैं उनकी E.C.L. जाएं तो मुलक से बाहर जाना हो तो प्रमिशन लेकर जाएं अगर सरजरियां करानी हो तो पाकस्तान से अंदर से कराएं वर से और सुना है उलकी वाल्दा की बी कुछ सरजरी है वो भी भार से पहले बड़े मिया है वो भी भार से तो अगर पाकस्तान इतना बुरा है तो फिर उसके उसमें स्यासत में आके ऐलेक्शन पो लड़ते हो आगे तो तीसरी दफाब प्राइमिस्टर बने हो भाँ पे अग कि पाकिस्तान को माफ कर दें आप पर्मानेट लंटन ने क्या फराइब बड़ता है मैं भी तो अमेरिका में बैठा हूँ अगर मैं सुबा शाम में वहां जाके लड़ना चाहूं वहां डाका मारने का मेरा प्रोग्राम हो तो फिर वहां अगर तीन दफ़ा मैंने मारना हो डा क्या आपने तने साल गुजा रहे हो तीन बार प्राइम मिनिस्टर रह चुक्या हो लेकिन यह कि यह सोचना बाइस क्रोड लोगों का भी काम है यहां पर यही कहा जाता है ना के इस्टैब्लिश्मेंट ले आती है जिसको लाना चाहती है वोट का इसमें कोई दखल नहीं हो लेकिन एक हटोस है दुक्प वाली बात यह है कि मैं आगले दिन देख रहा था कि आपके सर्कूंस्तानसीस पाकस्तान में लोग जिस तरीके जे भाग रहे हैं आगले दीन पासपोर्ट बालों अपना वो जो निकाला है कि किस तरीके से आपकी यूथ जो रहाई है बचाने वाला कोई नहीं है असास स्रिलंका के हवाले से एक आखरी में जो बात आपसे करना चाहता था मुझे से एकले दिन किसी ने क्वेस्टिन किया कि उसने का ताड साब जो बंदे जो कंट्री ब्रेंकर फ्टो हो जाते हैं तो क्या होता है तो मैंने उससे पहले वेंस्वेला के बारे में पढ़ा था तो वहां पर लोकल करंसी इतनी डी वैल्यू हो गई थी कि सडकों पर पढ़ी होती थी उठाता को नहीं और उनकी फिर लोकल करंसी डालर बन जाते हैं एक तो मैं यह बताना चाहरा था एक चीज़ यह होती है दूसरा उसमें जो मैं बताना चाहरा था कि बार बार हमारे यह भी कहते हैं डार साब भी हम बैंकरफ्ट आप नहीं होते क्योंकि आप डालर आप अपनी करंसी प्रिंट करते रहते हैं बाहर से कोई चीज नहीं खरीद पाने इस वकद स्री लंका में लोग जाते हैं तो वो खाना पैक करके लेके जाते हैं अगर पेट्रॉल लेने जाना हो क्योंकि क्या पता है दो दिन गाड़ी में सोना पड़े कोई पता ने तीन दिन सोना पड़े इस तरीके से बैंकरफ्ट कर फिर अदवियात नहीं मिलती आपक मरियम और मैडम दूसरी तो बाहर चली जाएंगी अपने प्राइमेट जाजों मेरे और आप जैसे लोग वहां खली लोखवार होंगे वो फिर हकीमों के पास जाएंगे वो फिर हमें घाद जो है वो रगड़ रगड़ के बो देंगे उस तरहा लाजमारा करेंगे लसंग क साथ और प्यास के साथ एक तरही हो जाता है फिर उसके बाद यह है मैं जो बताना चाहरा था जो अगली बात ही है मेरे मैं अपने इस्टैबलिश्मेंट वेले भाईयों से बात करना चाहता हूँ सिरी लंका ने आज अपना कहा है कि हमने अपनी फौज कम कर दी हम तरहाई दी दे सकते फौज को उन्होंने एक लाख उन्तालीस हजार पर ले आया है नंबर अपने और उन्होंने कहा कि हम एक लाख तक ले जाएंगे 2030 तक जब मुलक जब जलीलों खौर होते हैं तो अगला स्टैप यह भी होता है आपके एरलाइनें भी रुक जाती हैं ट्रेनें भ रुक जाएंगी गदों पर सफर होगा तांगों पर सफर होगा फिर उसके बाद क्यूंकि और दूसरा यह है कि डार साब में दो खतरना बातें अगले दिन कही है एक तो उन्होंने कहा है कि दस बिलियन की जो मैं बाहर से लेकर रहा हूं उसमेंसे नौ बिलियन कर्जा है य लेकिन ने कि उन्हों ने इसलिए नहीं दिया आपको पैसे कि आप बहुत पाकस्तानी बहुत खुबसूरत हैं तो ये दस बिलियन आप ले जाएं तोफे में कपड़े वपड़े ले लिजीगा इसके कहीं से ऐसी बात नहीं है वो आपके गुर्दे लेंगे साथ गुर्दे खुआ लेंगे चाइना के पैसे ना वो गुर्दे लेंगे आपसे आपने पीजा स्टोर तो बना ली है उनसे 26 बिलियन से अवाम के गुर्दे लेंगे पहले आपकी लड़किया ले जा रहे हैं वहां पर वहां ले जाके शादी करकर के कई कई प्रसिटूशन में हैं वहां इस वकत असम्बलियां टूटी हैं दूसरी जो जो टूटी फूटी असम्बलियां जो आज दो खबरें आई हैं आप केपे केपे हावाले से एक तो वहां पर थाने पर अमला किया गया है डी एसपी को प्रसिटूशन कर दिया गया है लेकुर्दूशन हालात इतने खराब ह हैं इस वकत आपके सुबा सराद के लेकिन खबरें नहीं नहीं कर रही हैं खबरें केंट्रोल की जा रही है और एक जो अब लास्ट है वो काबल में भी हुआ है तीन दिन पहले उनकी फारण मनिस्ट्री के सामने बीस लोग उसमें मारे गये हैं आईसिस ने उसकी जो है वो एकसेप्ट कर ली है रिस्पांसिबिलिटी इंटरनेशनल जो मुबसरीन है वो यह समझते हैं कि शायद यह पाकस्तान भी शायद कोई इसका कोना जोड़ता हो जो अफगानस्तान में जो यह टीटीप वाले यह तालबान जो हमारे साथ कर रहे हैं शायद उसके में बिजी बिल्कुल वह भी फारिए मगा सार यह खबरें तो हमेशा से चुपाते आते हैं चाहे वो बलोचस्तान की नियूज़ों या के पी के बलोचस्तान की खबर यह आ रही है कि गवादर में हदायतुला साब मौलवी उनको रेस्कर लिया गया है अलाकि उन्हों कोई वाइलेंट उन्होंने वहां पे स्पीच नहीं दी और उनकी मुतालबात अगर आप देखें तो आप हैरान हो जाएंगे अब सर्प्राइज मुझे तो मैं बड़े अरसे से गवादर के बारे में जानता हूं बिलखसूस उनके ऐसी मुसा मासूम उनकी डिमांड्स हैं उनको मना करें वो मचली रहा हमारा रोजगार उसका बड़ी जायज उनका ये यह हाक है उनका दूसरा उनका जायज हक है हो कहते हम तो लोकल हैं ये हर दो मील के बाल आपने चेक पोस्ट बना दी हैं दूसरे वो बलोच लोग हैं उनकी खवातीन बुरके पहनती हैं ये वपास एरान से को घुर्बत इतनी है वो उनके आगे जा के माम मकराण हेरीय में उनका बाडर मिलता है इरान के साहते हमें वहां से ट्रेड करने दिया जाए हम वहां से चीज़ें ले सकें कुछ बेश सकें उनके साफ् przeci उस边 कि कितने मुसाबए चोटी चोटी उनकी निमार लेकिन हमारे ब्यूरोक्रेटिक लोग जितने ये हैं इनका मैं क्या कहूं कि किसी को ये खायश नहीं है कि पाकस्तान को किस तरह मैनेज करना है ये चिलाना है दुख वली बात है हैंक रैजवेट सारे आक्सपर्ड और हार्वर्ड के लेकिन पाकस्तान जाते हैं तो अकल पे चाले लग जाते हैं ये वी एक बहुत ट्राइजडी है कि बलोचस्तान के लोगों को जो शिकायते होती हैं वो कुछ गलत नहीं है मैं यहां पे अरज करना चाहता हूं जो अगले दिन मैंने आपके पासपोर्ट एड्मिस्टेशन की जो मैंने रिपोर्ट पड़ी थी कि इस वकत पासपोर्ट बना के जितने ज्यादा लोग बाहर जा रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा ब्लोची यंग लोग हैं बिलकुल और उ